हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर और Delhi police A W O T P O के बारे में, ठीक है? क्योंकि सत्तर परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिसने दोनों ही फॉर्म भरे हैं। क्यों भरे हैं आपको पता होगा। यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर का फॉर्म उन्हीं बच्चों ने भरा है जिसके पास ट्वेल्थ में मैथ्स था, ठीक है? वही बच्चे अप्लाई कर सकते थे यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर में जिसने ट्वेल्थ मैथ से किया था। और आपने Delhi police A W T P O का फॉर्म भरा होगा तो आपको पता है इसमें भी वही बच्चे अप्लाई कर सकते थे जिसने ट्वेल्थ में मैथ लिया था, ठीक है, जिसके पास ट्वेल्थ में मैथ्स था। तो ये तो क्लियर है, वही बच्चे इन दोनों फॉर्म को भर सकते थे जिनके पास ट्वेल्थ में मैथ्स था। क्लियर। अब उन बच्चों के दिमाग में बहुत सारी बातें आ रही हैं, सर कौन सी नौकरी अच्छी है, किसका एग्ज़ाम पहले होगा, किस एग्ज़ाम पर फोकस करें, किसमें सिलेक्शन लेना आसान है, सब कुछ बातें आपकी क्लियर करने वाला हूँ। एक एक पॉइंट क्लियर करूँगा, किसकी कट ऑफ ज़्यादा रहेगी, किसकी कम रहेगी, एक एक बात को अच्छे समझेंगे। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, एक भी डाउट आपका नहीं बचेगा, ठीक है। और आप कभी इसके चक्कर में, ए डब्ल्यू टी पी ओ के चक्कर में यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर को मत छोड़ देना। ये सब बताऊंगा दोनों को कैसे मैनेज करके आपको चलना है, ठीक है। तो चलते हैं, एक एक पॉइंट क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट है, सर इनमें कौन सी नौकरी बेस्ट है, ठीक है। प्यारे बच्चों, अगर आज के टाइम में देखा जाए जितनी बेरोजगारी बढ़ रही है, ठीक है, तो आज के टाइम में तो हमें कोई सी भी जॉब मिल जाए उसे पकड़ लेना है, ठीक है, क्योंकि बेरोजगारी बहुत ज़्यादा हो गई है, वैकेंसी निकलती नहीं है, तो इसलिए जो भी मिल जाए उसको पकड़ लेना चाहिए, ठीक है। सब नौकरी बेस्ट ही है अपने आप में, क्योंकि सरकारी नौकरी तो सरकारी ही होती है। अब इनमें आप देखोगे दोनों में से कौन सी बेस्ट है, तो आपको क्लियर कर देता हूँ। दोनों आप देखेंगे, ये भी ऑपरेटर की जॉब है और ये भी एक ऑपरेटर की जॉब है, ठीक है। दोनों का वर्क क्या है, दोनों का काम क्या है, सेम है। आठ घंटे की ड्यूटी इसमें है, आठ घंटे की ड्यूटी इसमें है, ठीक है। इसमें भी ऑफिस वर्क है, इसमें भी ऑफिस वर्क है और इसमें भी ऑफिस वर्क है। लोड किसी में ज़्यादा नहीं है, दोनों में लगभग सेम ही है। अगर आप सैलरी की बात करेंगे तो सैलरी इसमें इससे ज़्यादा है, ठीक है। यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर से ज़्यादा सैलरी मिलेगी Delhi police A W T P O वालों को। क्लियर है। अगर आप मुझसे पूछेंगे सर हमारा दोनों में नंबर आ जाता है तो हमें किसे चूज़ करना चाहिए, तो मैं कहूँगा Delhi police A W T P O. But ये भी अपने आप में कम नहीं है, बट अगर आप ज़्यादा प्रेफरेंस पूछ रहे हो तो आपको A W T P O choose करना चाहिए, बेस्ट जॉब है, ठीक है।
क्लियर हो गया? अब तो नहीं है ये डाउट कि कौन सी नौकरी अच्छी है, A W T P O का आपको चूज़ करना है। क्लियर? अगले नेक्स्ट बात कर लेते हैं, सर किसका एग्ज़ाम पहले होगा, किसका एग्ज़ाम पहले होगा? तो आपको क्लियर कर देता हूँ, यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की तरफ से, भर्ती बोर्ड की तरफ से अभी इसको लेकर कोई नोटिस नहीं आया है कि आपका एग्ज़ाम कब कराया जाएगा। जबकि Delhi police A W T P O की एग्ज़ाम डेट आ चुकी है, कब है? सत्ताईस अट्ठाईस अक्टूबर को, ठीक है, सत्ताईस अट्ठाईस अक्टूबर को Delhi police A W T P O का एग्ज़ाम है और ये अपने समय पर ही होगा, इसमें कोई चेंज नहीं होने वाला। अगर कोई अनहोनी नहीं होती है, मान लो कुछ कोरोना वोरोना नहीं आता है, तो आपका एग्ज़ाम समय से होगा सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर को, क्योंकि दिल्ली पुलिस का कोई भी एग्ज़ाम ले लो आप, एसएससी के भी टाइम से सारे एग्ज़ाम हो जाते हैं जो वो डेट देते हैं। क्लियर? अब बात कर लेते हैं यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की, तो इसका कुछ पता ही नहीं है अभी कब एग्ज़ाम कराएं, ये नहीं कह सकते, हो सकता है ये अगले मंथ करा लें, सितंबर में करा लें, क्योंकि इनको कुछ भी नहीं करना, अब सब काम हो चुका है, केवल इनको एडमिट कार्ड देने हैं। एडमिट कार्ड हो सकता है ये अगस्त के लास्ट में दे दें, सितंबर में एग्ज़ाम करा लें, तो ये बिल्कुल कह नहीं सकते। इसको छोड़कर ऐसा नहीं है कि हम यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर को बिल्कुल छोड़ दें और A W T P O की तैयारी में लग जाएं। प्यारे बच्चों ऐसे धोखा खा जाओगे, आपको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। सब कुछ बताऊँगा आपको कैसे मैनेज करके चलना है। तो इसकी डेट तो आपको क्लियर है, कितनी है? सत्ताईस अट्ठाईस अक्टूबर, दो दिन एग्जाम होगा सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर को, जबकि इसकी कोई क्लियर नहीं है। हो सकता है इसका सितंबर में ही हो जाए, या हो सकता है इसका भी अक्टूबर में हो जाए, दस अक्टूबर को हो जाए, पंद्रह को हो जाए, कभी भी हो जाए, बट क्लियर नहीं है। इनको केवल एडमिट कार्ड देने हैं यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर वालों को, आपके एडमिट कार्ड आ गए, एग्जाम इस तारीख से है, ठीक है। तो बिल्कुल छोड़कर नहीं चलना है, ये नहीं सोचना है कि भर्ती बोर्ड की तरफ से अभी नोटिस नहीं आया तो बिल्कुल छोड़ दें, एग्जाम पता नहीं कब होगा, कभी भी एग्जाम हो सकता है। आपको तैयारी बहुत अच्छे से रखनी है, आपकी कैसे तैयारी रखोगे सब कुछ अभी बात करने वाला हूँ, ठीक है। अब बच्चे कह रहे हैं सर किस एग्जाम पर फोकस करें, ये बहुत बच्चों का डाउट है, सर किस एग्जाम पर फोकस करें। तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, ठीक है, आप पढ़ाई कर रहे हो यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की या नहीं? आपको सर हम तो जब से फॉर्म भरे जब से ही तैयारी कर रहे हैं। जब आप जब से तैयारी कर रहे हो तो इसका सिलेबस आपको पता होगा, बताओ मुझे सिलेबस क्या है। आप कहोगे सर सिलेबस पूछते हो तो सबसे पहले इसमें आएगा क्या, सबसे पहले क्या है बताओ सिलेबस में। आप कहोगे सर मैथ्स आना है, ठीक है, नंबर की छोड़ दो, नंबर बात की बात है, कितने नंबर का आएगा, सब सौ सौ मार्क्स के हैं, सभी को पता है, ठीक है। सबसे पहला क्या हो गया, मैथ्स हो गया, फिर दूसरे नंबर पे रीजनिंग, ठीक है। और तीसरे नंबर पे जीके और साइंस एक साथ आएगी इसमें, जीके और साइंस, ठीक है, जीके साइंस आनी है एक साथ, और क्या आना है, हिंदी इसमें आनी है। क्लियर? किसी बच्चे को दिक्कत तो नहीं है? ये क्या है, यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर का सिलेबस है। मैथ, रीजनिंग, जीके और साइंस मिक्स होकर आएगी सौ मार्क्स की, और हिंदी, ठीक है, ये इसका सिलेबस है। अब मैं आपसे पूछता हूँ, क्या आपको Delhi police A W T P O का सिलेबस पता है? आपको सर पता है? जब पता है तो बताइए। आपको सर मैथ्स, रीजनिंग, जीके, साइंस, इसमें साइंस अलग से आएगी, ठीक है, और कंप्यूटर, ये है ना, ये सिलेबस है। आप मुझे बताइए, जब आप इसकी तैयारी कर रहे हैं यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की, जब से फॉर्म भरे गए हैं तो आपका मैथ क्लियर होगा, ठीक है। जो मैथ इसमें आएगा यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर में, वही मैथ इसमें आना है, कुछ अलग से तो नहीं पढ़ना है, ठीक है। मान के चलो आप किसी भी या ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हो ए डब्ल्यू टी पी ओ की, तो मैथ तो दोनों के लिए पढ़ना है ना, बट अपना बेस्ट देने की कोशिश करना, बहुत अच्छे से आपको मैथ्स तैयार करना है, ठीक है। कोई सा भी एग्जाम पहले हो जाए, मैथ तो मैथ ही है, सेम रहने वाला है। क्लियर? अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की। रीजनिंग सेम है, रीजनिंग यहाँ भी है और रीजनिंग यहाँ भी है, ठीक है, रीजनिंग यहाँ भी है और रीजनिंग यहाँ भी है। मुझे बताओ, आप ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हो, यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हो, तो रीजनिंग तो पढ़ ही रहे हो। जब रीजनिंग पढ़ रहे हो तो अगर आप ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हो, अगर पहले आपका exam Delhi police A W का टी पी ओ करा लिया जाए, तो रीजनिंग तो वही आने वाली है ना जो आपने पढ़ी है, कोई नया तो नहीं आएगा कि दिल्ली पुलिस में अलग से आती है रीजनिंग। क्लियर है? बताओ क्लियर है या नहीं? आपको सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, रीजनिंग हो गई। अब बात आती है जीके की और साइंस की। आप मुझे बताइए, जब आप यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हो तो साइंस पढ़ रहे हो या नहीं? साइंस पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि साइंस का वेटेज जीके जीके के वेटेज के बराबर है, दोनों लगभग बराबर मार्क्स की आएंगी, तो साइंस बहुत अच्छे से तैयार करनी पड़ेगी। तैयार कर रहे हो या नहीं बताओ मुझको। तैयार नहीं कर रहे तो करनी तो पड़ेगी ना। अगर आप यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की तैयारी भी करोगे तो आपको उसे बिल्कुल तैयार करनी पड़ेगी। क्या है इसमें, बट इसमें केवल फिजिक्स पूछी जाएगी, ठीक है। तो साइंस तो आपकी यहाँ भी है, साइंस तो आपकी यहाँ भी है नहीं, बताओ जब आप ऑपरेटर के लिए साइंस तैयार कर रहे हो तो साइंस तो आपकी यहाँ भी है, तो ये भी क्लियर हो जाएगी अगर ए डब्ल्यू टी पी ओ का एग्जाम पहले करा लिया जाए तो। आपको सर बिल्कुल ठीक है। अब बात कर लेते हैं जीके की, तो जीके आप ऑपरेटर के लिए पढ़ रहे हो या नहीं? आपको सर बिल्कुल, बट जीके में आपको क्या ध्यान रखना है, अगर आप Delhi police A W T P O पर भी फोकस करके चलो, ठीक है। मैं आपसे कहता हूँ छोड़ना इसको भी नहीं है, क्योंकि लगभग मैं आपको क्लियर करता चल रहा हूँ, दोनों बिल्कुल सेम ही है लगभग, बहुत अच्छे से तैयारी करनी है, ठीक है। बट जीके में आपको क्या करना है, जीके में आपको क्या करना है, अभी ज़्यादातर आपको करंट अफेयर्स तैयार करनी है, ठीक है, क्योंकि ए डब्ल्यू टी पी ओ को फोकस करेंगे तो करंट अफेयर्स में ज़्यादा पूछे जाने की संभावना है, ठीक है। करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके, करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके को ज़्यादा पढ़ो। अभी जीके की तैयारी कर रहे हो तो क्या पढ़ना है आपको, क्योंकि 20 नंबर की जीके आएगी इसमें Delhi police A W T P O में, तो क्या करना है आपको, करंट अफेयर्स ज़्यादा ध्यान देना है और स्टैटिक जीके पे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि इसमें ज़्यादा डीप नहीं पूछा जाएगा जीके में। तो आपको क्या करना है, करंट अफेयर्स तैयार करनी है और स्टैटिक जीके तैयार करनी है। क्लियर? अब मुझे बताओ चारों क्लियर हो गए या नहीं? आपने तैयारी किसकी करी, तैयारी किसकी करी आपने? यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर की। और क्लियर कौन सा एग्जाम हो रहा है? Delhi police A W T P O हो रहा है या नहीं? बताओ, कोई भी सब्जेक्ट अलग तो नहीं है ना? जब आप Delhi police A W T P O के लिए पढ़ोगे तो आपका यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर भी क्लियर होगा। अब बात आते हैं सर, इसमें हिंदी, हिंदी का और कंप्यूटर का अलग-अलग सिस्टम है, ठीक है, हिंदी और कंप्यूटर। तो अब हम यहाँ पर बहुत अच्छे से समझिए, आपने टारगेट किसको किया, Delhi police A W T P O को। आपने सोचा सत्ताईस अट्ठाईस अक्टूबर को है एग्जाम, पहले मैं इसको टारगेट कर लेता हूँ, बट हो सकता है सितंबर में आपका इसका करा लिया जाए असिस्टेंट ऑपरेटर का, तो क्या करोगे फिर? तो इसलिए तैयारी तो लगभग किसी का भी करा लेना पहले एग्जाम। कहाँ फंसोगे आप, हिंदी में बात आ रही है और कंप्यूटर में बात आ रही है, ठीक है, और तो सब सेम ही है। जो एक चीज़ के लिए पढ़ोगे, यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए अगर अच्छे से पढ़ोगे इन चारों सब्जेक्ट को, मैथ को, रीजनिंग को, जीके साइंस को, तो क्लियर आपका Delhi police A W T P हो जाएगा। ये मैं आपसे वादा करता हूँ, अगर आप मन से पढ़ाई करेंगे तो, ठीक है। अब बात आती है हिंदी में, तो हिंदी को क्या करना है, जिस बच्चे ने हिंदी कंप्लीट कर ली है, क्योंकि अभी हमें टारगेट किसको करना है, ए डब्ल्यू टी पी ओ को। तो बात आती है हिंदी में, तो जिस बच्चे ने हिंदी कंप्लीट कर ली है तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, केवल रिवीजन करना है। केवल तीस मिनट, अगर आधा घंटा भी आप रिवीजन कर लेते हो ना, हिंदी ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप फुल में से फुल मार्क्स ला सकते हो, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। तीस मिनट पढ़ के केवल रिवीजन करना आपको। अगर आपके टॉपिक ही क्लियर नहीं है तो आपको टॉपिक तो क्लियर करने पड़ेंगे, चाहे एक घंटा ही रोज़ हिंदी पढ़ो आप, पढ़ना तो पड़ेगा, हिंदी पढ़ लेना, ठीक है। अगर पहले से क्लियर है, कोई एक आध टॉपिक रह गया तो कोई दिक्कत नहीं है, एक महीना पहले आपको पता चल जाएगा आपका एग्जाम कब होगा, ठीक है। तो आप जब से भी तैयार कर सकते हैं हिंदी को, हिंदी की इतनी टेंशन आपको लेनी नहीं है, बट रिवीजन करते हुए चलना है। जो चीज़ आप पढ़ चुके हो हिंदी में उसका रिवीजन करते रहना है, ऐसा नहीं बिल्कुल भूल जाओ, ठीक है। दो दिन में कर लो रिवीजन, तीन दिन में कर लो, बट सारी का रिवीजन करते रहना आपको, ठीक है। अब कंप्यूटर की बात कर लेते हैं, तो कंप्यूटर कितने मार्क्स का आएगा? टेन मार्क्स का कंप्यूटर आएगा, टेन मार्क्स का, ठीक है। टेन मार्क्स से कंप्यूटर में आपको इतना ज़्यादा पढ़ना नहीं है, एक बुक आती है, ठीक है, वो छोटी सी बुक है, उसको आपको ले आना है, ठीक है। या कोई अच्छा सा यूट्यूब चैनल किसी का देख लेना, कोई अच्छा टीचर हो तो, तो वहाँ से तैयार कर लेना। रोज़ आधा घंटा पढ़ेंगे ना, अगर बुक भी ले आओगे रोज़ आधा घंटा पढ़ेंगे तो कंप्यूटर में टेन बाई टेन मार्क्स लाए जा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आपको इतना परेशान नहीं होना है हिंदी और कंप्यूटर को लेकर, ठीक है। कंप्यूटर टेन मार्क्स का है, बहुत अच्छा तैयार कर सकते हो आप, आधे एक घंटे में ही तैयार हो जाएगा। क्लियर? तो अब किसी बच्चे को यहाँ कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। आपको टारगेट किसको लेके चलना है? Delhi police A W T P O को। बट जब सिलेबस ही सेम है तो इसमें परेशानी की कोई बात ही नहीं है, ठीक है। अब बच्चे कह रहे हैं सर सिलेक्शन लेना किसमें आसान है। अब आपको बताऊं, यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर में तेरह सौ चौहत्तर पद हैं और इसमें कितने पद हैं? आठ सौ सत्तावन पद हैं, ठीक है। जबकि ये क्या है, एक यूपी की वैकेंसी है, इसमें लगभग यूपी के ही बच्चों ने फॉर्म भरा है, जबकि ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, ठीक है। कोई भी फॉर्म इसमें भर सकता है, किसी भी राज्य का हो, ठीक। अब यहाँ पे देखेंगे तो पद भी यहाँ इसके मुकाबले यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर के मुकाबले Delhi police A W T P O पद कम है, ठीक है। इसमें मान लो तीन लाख फॉर्म आए तो इसमें उम्मीद कितने की है? पाँच से छः लाख की, ठीक है। पाँच से छः लाख की उम्मीद है इसमें। आपको ये भी क्लियर हो जाना चाहिए। तो आपको देखते ही लग रहा होगा कि इसमें सिलेक्शन लेना आसान है, ठीक है। लग गए या नहीं? अब यहाँ देखिए, अगर तेरह सौ चौहत्तर पद हैं ये, अच्छे समझिए, तेरह सौ चौहत्तर पद में अगर धांधली नहीं होती है, जो धांधली आजकल चल रही है, आप देखेंगे यूपीएसआई के एग्जाम में कितनी इतनी कट ऑफ किसी ने सोची भी नहीं थी, ठीक है, मतलब धांधली बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो आपको मान के चलना है, जो बच्चा, जिस बच्चे ने अभी देखी होगी यूपी पुलिस एसआई की जो कट ऑफ आई थी, जो बच्चे सेलेक्ट हुए 9500 पद थे, इतने पे सेलेक्ट हुए, जिस जो बच्चा मॉक टेस्ट में उस कट ऑफ को पार कर रहा है, उस कट ऑफ के आसपास पहुंच रहा है, ठीक है, तो वो बच्चा क्वालिफाई कर जाएगा इन पदों पे। यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर में वो बच्चा 100% क्वालिफाई कर जाएगा, ये मैं आपसे वादा करता हूँ। आपको सर यहाँ तो तेरह सौ चौहत्तर पद हैं और वहाँ 9000 पद थे, तो आपको एक बात और याद रखनी होगी, वहाँ पर पढ़ने वाले बच्चे तो अच्छे थे ही, क्योंकि उसमें कोई भी फॉर्म भर सकता था ग्रेजुएशन वाला, बट इसमें क्या है, तेरह सौ चौहत्तर पद हैं, बट आपने एक बात नहीं देखी इनकी, प्रत्येक सब्जेक्ट में 50% अंक लाना अनिवार्य है। अगर यहाँ पर यूपी पुलिस एसआई में अगर ये कंडीशन होती प्रत्येक सब्जेक्ट में 50% लाना अनिवार्य है, तो गारंटी से कहता हूँ 2000 पद ही भरे जाते वो 9000 में से, ठीक है। तो आपको क्या मान के चलना है, यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर में इसके मुकाबले काफ़ी आसान कंपटीशन रहने वाला है। जो बच्चा पढ़ने वाला है और धांधली नहीं होती है, ये मैं आपसे वादा करता हूँ, जो बच्चा 300 मार्क्स को छू रहा है, 300 प्लस मार्क्स को, ठीक है, उसका सिलेक्शन श्योर होगा। अगर पेपर जैसे एसआई का आया था इसी लेवल का आता है तो, ठीक है। और सब कुछ मैं आपको बताता रहूँगा, ठीक है, वीडियो के माध्यम से सब कुछ आपको क्लियर करता रहूँगा, तो आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। आप तैयारी करिए अच्छे से। अगर आपने यूपी पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर का फॉर्म भरा है तो आप मन से इसकी तैयारी करिए। अगर आप इसकी तैयारी करेंगे तो आपको टेंशन नहीं लेनी, बस इसकी तैयारी आप कर रहे हैं तो साइड से कंप्यूटर और पढ़ते चलना, आप देखोगे आपके दोनों एग्जाम कब निकल जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। तो बस इतना ही मुझे समझाना था, आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। अगर फिर भी नहीं कोई बात समझ आई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, एक एक पॉइंट आपका क्लियर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, अगर वीडियो अच्छा लगा है, मेरा समझाने का तरीका आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।